आप सभी दर्शकों का Pradesh Tak में एक बार पुनः बहुत स्वागत है। मैं नीरज द्विवेदी हूं। मध्य प्रदेश में सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं तक की छमाही परीक्षाएं 6 दिसंबर से शुरू हो रही हैं। आप सब जानते हैं कि बीते वर्ष से बोर्ड की तर्ज पर तिमाही और छमाही परीक्षाएं ली जा रही हैं, जिसका कारण है कि दोनों परीक्षाओं के पांच प्रतिशत अंक वार्षिक परीक्षा में जोड़े जाते हैं। जो मूल परीक्षा होती है जिसके आधार पर परिणाम आते हैं, उसमें पांच प्रतिशत अंक जोड़े जाते हैं। लोक शिक्षण संचालनालय इस परीक्षा के प्रश्न पत्र तैयार कराकर परीक्षा आयोजित कराता है और पूरी तरह परीक्षा को लेकर तैयारी भी कर ली गई है। लेकिन विद्यार्थियों के परफॉर्मेंस की बात करें तो इस बार छमाही परीक्षा में विद्यार्थियों की परफॉर्मेंस प्रभावित होने की संभावना है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस बार स्कूल शिक्षा विभाग में स्थानांतरण, वरिष्ठता सूची जारी करने और विधानसभा चुनाव के चलते स्कूलों के जो पाठ्यक्रम है वो पूरे नहीं हो सके हैं। ज्यादातर स्कूलों में पचास फीसदी से भी कम पाठ्यक्रम पूरा हुआ है। स्कूलों में मतदान केंद्र बनाए जाने और शिक्षकों की ड्यूटी चुनाव में लगाए जाने की वजह से भी शिक्षण व्यवस्था पर काफी प्रभाव पड़ा है। चुनाव के चलते इस हफ्ते से फिर से स्कूल में पढ़ाई दस दिन बाद शुरू हुई है। पिछले सालों में छमाही परीक्षा तक पाठ्यक्रम करीब करीब पूरा हो जाता था और दिसंबर से रिवीजन और अतिरिक्त कक्षाएं लगनी शुरू हो जाती थी, लेकिन इस बार बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ है। चुनाव में और जो मैंने आपको ऊपर बताया, इन सब में शिक्षक फंसे रह गए और विद्यार्थियों का जो पाठ्यक्रम होता है वो बिल्कुल पूरा नहीं हो सका। जानकारी के लिए आपको बता दें कि नौवीं दसवीं की परीक्षा छह दिसंबर शुरू होकर पंद्रह दिसंबर को खत्म होगी। साथ ही परीक्षा का समय नौ बजे से बारह बजे तक रहेगा और ग्यारहवीं की और बारहवीं की परीक्षा छह दिसंबर से ही शुरू होगी, जो सोलह दिसंबर को खत्म हो जाएगी। परीक्षा का समय प्रश्न पत्रों के मुताबिक अलग-अलग रखा गया है, जिसके कुछ परीक्षाओं का समय नौ से बारह तो कुछ का समय दो से पांच रखा गया है। इतना ही नहीं, नौवीं और दसवीं की प्रायोगिक परीक्षा छह दिसंबर से पंद्रह दिसंबर के बीच और ग्यारहवीं और बारहवीं की छह से सोलह दिसंबर के बीच होंगी। आंतरिक मूल्यांकन के अंकों का फायदा दसवीं और बारहवीं की वार्षिक परीक्षा में विद्यार्थियों को मिलने वाला है। साथ ही माध्यमिक शिक्षा मंडल के विद्यार्थियों को नौवीं कक्षा के नामांकन में उम्र के बंधन में छूट दे दी गई है। मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग ने यह आदेश जारी करके बताया है। सबसे जरूरी बात आपको बता दें कि यह नियम सिर्फ सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए ही मान्य है। इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस के बाद जन्म लेने वाले विद्यार्थियों का नौवीं में नामांकन हो सकेगा। उम्मीद है सभी विद्यार्थी कुशलतापूर्वक परीक्षा देंगे और उनका जो परिणाम है वह भी अच्छा आएगा। इस खास खबर में फिलहाल इतना ही। अन्य ताजा तरीन और देश दुनिया की सभी खबरों के लिए आप देखते रहिए Pradesh Tak.
देश दुनिया और अपने आसपास की ताजा तरीन वीडियो को देखने के लिए Pradesh Tak को लाइक करें, फॉलो करें और YouTube पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। साथ ही ऐसी ताजा अपडेट के लिए Pradeshtak dot com पर विजिट करें।